हाय दोस्तों, ये heat and mass transfer का लेक्चर नंबर 73 है और इस लेक्चर में हम heisler chart के बेसिक कंसेप्ट के बारे में जानेंगे और उसके बाद हम एक Numerical भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये हमारे पास heisler chart की डेफिनेशन है और ये इसके कुछ application है, तो इन्हें हम अभी थोड़ी देर में जानेंगे। सबसे पहले हम इसके बारे में और कुछ ज़रूरी बातें जान लेते हैं, जैसा कि heisler chart हम कब यूज करते हैं। तो heisler chart को हम तब यूज करेंगे जब Biot number की वैल्यू 0.1 से 100 के बीच में होगी और जो Fourier number होता है उसकी वैल्यू 0.2 से अधिक होगी। नंबर टू पर देखिए, internal resistance is not negligible. तो जिस भी बॉडी पर हम एनालिसिस करते हैं उस बॉडी का इंटरनल रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल नहीं होता, ठीक है। जबकि जो Lumped Parameter analysis होता है उसमें बॉडी का इंटरनल रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल होता है। Temperature gradient is not negligible, तो यहाँ पर टेम्परेचर ग्रेडियंट भी नेग्लिजिबल नहीं होता। इसका मतलब क्या है कि बॉडी के अलग-अलग पॉइंट्स पर जो टेम्परेचर है वो हमें अलग-अलग देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब ये है, जैसे इस वाले पॉइंट पर मान लो 40 है, इस वाले पर 50, तो यहाँ पर अलग-अलग टेम्परेचर है, तो इसकी वजह से यहाँ पर टेम्परेचर में डिफरेंस है और टेम्परेचर में डिफरेंस होने की वजह से यहाँ पर टेम्परेचर ग्रेडियंट देखने को मिलेगा। और जो heisler chart है वो किसके लिए एप्लीकेबल है, कहाँ पर यूज़ किया जाएगा, ये प्लेन स्लैब के लिए यूज़ किया जाएगा, सिलेंडर के लिए और स्फीयर के लिए। अब आगे देखिए ये क्या है, T minus T A upon T I minus T A. देखो ये जो है ये हम Numerical में यूज करेंगे ये वाले टर्म, तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो देखो इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, टी माइनस टी ए, तो इसको हमने यहाँ पर लिखा और T I minus T A इसको हमने यहाँ पर लिखा। हमने यहाँ पर अपनी मर्जी से T naught minus T A इससे मल्टीप्लाई की और इसी से ही डिवाइड कर दिया। और जहाँ पर ये टी नोट क्या है, टी नोट है आपका सेंटर का टेम्परेचर। जैसे ये हमारे पास एक स्लैब है या एक प्लेन वॉल है, तो इसकी जो सेंटर लाइन का जो टेम्परेचर है वो क्या है, टी नोट। टी ए क्या है, एनवायरनमेंट का टेम्परेचर, और टी आई इनिशियल टेम्परेचर है यहाँ पर। तो चलिए heisler chart के बारे में और कुछ बेसिक जानकारी देखते हैं। देखिए जो हम यहाँ पर क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए heisler chart यूज करेंगे वो टोटल छः हैं और छः में से ये वाले तीन देखिए, तो इन वाले तीन में वाई एक्सिस पर क्या है, ये वाला टर्म है। आप देखिए यहाँ पर वाई एक्सिस पर क्या है, T naught minus T A upon T I minus T A, यहाँ पर आप देख सकते हो।
और जो आगे के तीन हैं उसमें वाई एक्सिस पर यह वाला टर्म है T minus T A upon T naught minus T A. आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। जो आगे के तीन है उसमें वाई एक्सिस पर क्या है, ये T minus T A upon T naught minus T A, ठीक है, इन तीनों पर यही है सेम। तो जो शुरू वाले तीन हैं, ये वाले जो तीन ग्राफ हैं या heisler chart हैं, इनका यूज हम किस लिए करेंगे। देखो यहाँ पर क्या है, टी नोट, और टी नोट क्या होता है, सेंटर लाइन टेम्परेचर। तो इन तीनों का यूज हम सेंटर टेम्परेचर फाइंड करने के लिए करेंगे, चाहे हमें प्लेट का सेंटर टेम्परेचर फाइंड करना हो या सिलेंडर का सेंटर का टेम्परेचर फाइंड करना हो या स्फीयर का। और जो बाद वाले जो तीन चार्ट हैं उनका यूज हम करेंगे सेंटर के अलावा किसी भी पॉइंट पर टेम्परेचर फाइंड करने के लिए। तो ये वाले जो चार्ट हैं इसमें यहाँ पर ये जो लाइन है ये क्या रिप्रेजेंट करती हैं, ये एक्स अपॉन एल रिप्रेजेंट करती हैं। एक्स अपॉन एल क्या है, डायमेंशनलेस पैरामीटर। और यहाँ पर क्या है, ये स्मॉल आर अपॉन आर, ये क्या है, ये भी डायमेंशनलेस पैरामीटर है। और इस तरह से ये भी डायमेंशनलेस पैरामीटर है। देखो ये जो एक्स है ये क्या होती है, जैसे ये हमारे पास एक प्लेन वॉल है और अगर हमें प्लेन वॉल के सेंटर पर टेम्परेचर फाइंड करना है तो हम इन तीनों चार्ट का यूज करेंगे। और यदि हमें सेंटर लाइन के अलावा और किसी पॉइंट पर टेम्परेचर फाइंड करना है तो ये वाली जो डिस्टेंस रहेगी वो क्या रहेगी, एक्स। तो ये एक्स है, तो यानी हम किसी भी डिस्टेंस पर टेम्परेचर फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए इसकी डेफिनेशन जान लेते हैं जो हमने ऊपर लिख रखी है। डेफिनेशन जो है वो इन्हीं चार्ट से दी गई है। किस तरह से, जैसे कि यहाँ पर वाई एक्सिस पर क्या है, T naught minus T A upon T I minus T A, और एक्स एक्सिस पर क्या है, एफ नोट, और ये जो वैल्यू है ये किसकी है, वन अपॉन Biot number. तो चलिए इसकी जो डेफिनेशन है उसे हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, the chart plotted with temperature T naught minus T A upon T I minus T A versus F naught. तो ये जो चार्ट है किस किस के बीच में प्लॉट किया जाएगा, एक तो ये वाला T naught minus T A upon T I minus T A और किसके, ये वाला एफ नोट। तो इन दोनों के बीच में प्लॉट किया जाएगा for various values of one upon Biot number. तो वन अपॉन Biot number की वैल्यू अलग अलग रहेंगी। तो जैसे कि ये जो लाइन है ये किसके लिए है, one upon Biot number. For solids of different shapes such as plates, cylinders and spheres are known as Heisler chart. तो आप समझ गए होंगे। इसके बाद इसके application देखते हैं।
देखो, these chart provide the temperature history of solids at its mid plane. तो ये जो चार्ट है वो किसी भी सॉलिड के मिड प्लेन पर टेम्परेचर हिस्ट्री फाइंड करते हैं, बताते हैं हमें, और temperature at other location of the solid, तो सॉलिड के किसी अदर लोकेशन पर भी हमें टेम्परेचर बताते हैं। तो चलिए ऐसा कर लेते हैं कि हम एक Numerical करते हैं। तो देखो ये चार्ट हैं अलग-अलग, टोटल छः चार्ट होते हैं, वो मैंने आपको बताया है। तो इस तरह के ये जो चार्ट हैं बड़े वाले, ये किस लिए इस्तेमाल किए जाएंगे, यदि हमें सेंटर पर टेम्परेचर फाइंड करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो Heisler chart for temperature history at the centre of a plate. तो ये प्लेट के सेंटर पर टेम्परेचर फाइंड करने के लिए यूज किया जाएगा। अगला वाला चार्ट देखते हैं। तो ये जो चार्ट है ये सिलेंडर के सेंटर पर टेम्परेचर फाइंड करने के लिए यूज किया जाएगा। तो ये जो बड़े वाले तीनों चार्ट हैं ये सेंटर पर टेम्परेचर फाइंड करने के लिए यूज किए जाएंगे, और जिनमें इस तरह से ये लाइन खींची गई है, ये वाले जो चार्ट हैं ये आपके सेंटर के अलावा किसी अदर लोकेशन पर टेम्परेचर फाइंड करने के लिए यूज किए जाएंगे। तो चलिए ऐसा कर लेते हैं कि हम Numerical देखते हैं, उसके बाद आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमें ये चार्ट किस तरह से यूज करने हैं। तो ये क्वेश्चन देखिए, a sixty M M thick large steel plate. तो हमारे पास एक प्लेट है और जिसकी थिकनेस कितनी है, सिक्सटी एम एम। तो ये इसकी थिकनेस है सिक्सटी एम एम। इसकी थर्मल कंडक्टिविटी दी गई है और अल्फ़ा क्या होता है, थर्मल डिफ्यूजिविटी। और इनिशियली एट 440 डिग्री सेल्सियस, तो इसका इनिशियल टेम्परेचर कितना है, 440। इसको लिख लेते हैं T I equal to 440 degree Celsius. Suddenly exposed on both sides to an environment with convective heat transfer coefficient 235 and temperature 50 degree Celsius. तो इसको एनवायरनमेंट में एक्सपोज किया गया है और जो एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है वो कितना है, 50 डिग्री सेल्सियस। तो इसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं T A equal to 50 degree Celsius. और देखो आगे, determine the centre line temperature. तो इसकी सेंटर लाइन का हमें टेम्परेचर बताना है यहाँ पर सेंटर लाइन पर, and temperature inside the plate 15 M M from the mid plane after 4.3 minutes. तो इस मिड प्लेन से 15 एम एम की डिस्टेंस पर भी हमें टेम्परेचर फाइंड करना है और हमें टाइम की वैल्यू दी गई है 4.3 मिनट। तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि ये हमारे पास एक स्लैब है, प्लेट है, इस प्लेट को हमने एनवायरनमेंट में रखा है और एनवायरनमेंट का टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस है। तो हमें बताना है कि 4.3 मिनट के बाद इस प्लेट की सेंटर लाइन का टेम्परेचर कितना होगा और सेंटर लाइन से 15 mm की डिस्टेंस पर इसका टेम्परेचर कितना होगा। तो ये हमें दोनों टेम्परेचर कैलकुलेट करने हैं। तो जो गिवन डेटा है इसे लिख लेते हैं। तो देखिए ये क्या है, टाउ, टाइम को हम रिप्रेजेंट करेंगे टाउ से। ये कितना है, 4.3 मिनट। इसे हम सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इसमें हम 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 258 सेकंड। और यहाँ पर हमारे पास इसकी थिकनेस दी गई है 60 mm। तो ये हमें पता होता है कि जो प्लेट की करेक्टरिस्टिक लेंथ होती है वो कितनी होती है, एल बाई टू, थिकनेस की हाफ। और जो सिलेंडर होता है उसकी characteristic length R by two और स्फीयर की characteristic length R by three. तो इसकी करेक्टरिस्टिक लेंथ निकाल लेते हैं। तो लेंथ हमारे पास कितनी है, 60 एम एम, तो 60 अपॉन टू, और ये एम एम में है तो इसे मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और इस तरह से हमारे पास ये मिलेगा 0.03 मीटर। और ऐसा कर लेते हैं कि हम अब Biot number फाइंड कर लेते हैं कि उसकी वैल्यू 0.1 से ज़्यादा आती है या नहीं आती है। तो देखो Biot number का क्या फॉर्मूला होता है, एच एल सी अपॉन के। तो देखो एच की वैल्यू हमारे पास कितनी गिवन है, heat transfer कोफिशिएंट है हमारे पास 235 और करेक्टरिस्टिक लेंथ 0.03 और थर्मल कंडक्टिविटी ये कितनी है 42.6। तो इसे लिख लेते हैं 42.6। तो ये सोल्व करने पर आ जाएगा 0.165। तो 0.165 0.1 से अधिक है, तो हम कह सकते हैं कि जो Biot number है, यहाँ पर हम लिख लेते हैं Biot number है वो ग्रेटर देन है 0.1 से। तो यहाँ पर हम heisler chart यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं so we can use Heisler chart. अब देखो इसे सोल्व करने के लिए हमें किसकी वैल्यू चाहिए, वन अपॉन Biot number और Fourier number. तो हम दोनों को निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम वन अपॉन Biot number निकाल लेते हैं, वन अपॉन Biot number. तो इसका मतलब क्या है, one upon point one six five. तो one upon point one six five ये मिलेगा हमें 6.06। चलिए Fourier number की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो इसके लिए क्या फॉर्मूला होता है, alpha tau upon L C square.
तो देखो अल्फ़ा थर्मल डिफ्यूजिविटी हमारे पास कितनी है, हम क्वेश्चन में देख लेते हैं। तो देखो अल्फ़ा की वैल्यू है point zero four three metre square per hour. ये है हमारे पास point zero four three metre square per hour. तो इसे हम आवर से सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर छत्तीस सौ से मल्टीप्लाई करेंगे और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सेकंड में। तो point zero four three upon छत्तीस सौ, इसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं point zero four three upon छत्तीस सौ और टाउ यानी टाइम, टाइम हमें कितना गिवन है टू फिफ्टी एट सेकेंड। तो इसकी वैल्यू हम यहाँ पर रख देते हैं टू फिफ्टी एट और करेक्टरिस्टिक लेंथ, तो करेक्टरिस्टिक लेंथ की वैल्यू है point zero three, point zero three और इसका हमें स्क्वायर भी करना है। तो यहाँ से Fourier number की वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट फोर टू फोर। तो आप देख सकते हो कि जो Fourier number की वैल्यू है वो जीरो पॉइंट टू से अधिक है, तो भी हम heisler chart का यूज करेंगे। तो चलिए ऐसा कर लेते हैं कि अब हम सेंटर लाइन टेम्परेचर फाइंड कर लेते हैं। तो हम heisler chart का यूज कर लेते हैं। देखो वन अपॉन Biot number की वैल्यू कितनी है सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स और Fourier number की वैल्यू है थ्री पॉइंट फोर टू फोर। तो सेंटर लाइन टेम्परेचर फाइंड करने के लिए हम जो बड़े वाले चार्ट हैं उनका यूज करेंगे। तो ये वाला जो चार्ट है इसका हम यूज करेंगे सेंटर लाइन टेम्परेचर फाइंड करने के लिए। तो मैं यहाँ पर वैल्यू लिख देता हूँ। जो Fourier number की वैल्यू थी वो कितनी थी थ्री पॉइंट फोर टू फोर और जो Biot one upon Biot number की वैल्यू थी वो कितनी थी सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स। तो देखो Fourier number एक्स एक्सिस पर है, तो देखो तीन पॉइंट फोर, तीन पॉइंट फोर कहाँ आएगा, तीन और चार के बीच में, तो लगभग ये हमें यहाँ पर मिलेगा। अब देखिए वन अपॉन Biot number ये कितना है सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स, तो सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स ये देखो Biot number वाली लाइन है। आप देखो ये चौदह बारह दस नौ आठ सात छः, तो छः और सात, सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स का मतलब कितना है लगभग छः। तो हम ये छः वाली लाइन देखते हैं, तो इस छः वाली लाइन पर हम इधर की तरफ चलेंगे और ये जो तीन पॉइंट चार है इससे हम ऊपर की तरफ चलेंगे इस तरह से, और जहाँ भी ये, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं इसे ऊपर की तरफ लेकर के चलता हूँ और फिर हम दूसरी वाली लाइन भी ऊपर की तरफ लाएंगे। तो ऐसा कर लेते हैं कि इसे ऊपर की तरफ लाते हैं यहाँ। तो देखो ये इस तरह से लगभग ये दोनों यहाँ पर आकर के मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आकर के मिल जाती हैं। तो यहाँ से हम इधर की तरफ चलेंगे तो इधर की तरफ देखो ये कहाँ पर वाई एक्सिस को कट करती हैं। ये लगभग पॉइंट पाँच और पॉइंट छः इन दोनों के बीच में कट करेंगी। तो जो T naught minus T A upon T I minus T A, इसकी वैल्यू कितनी मिलेगी, लगभग जीरो पॉइंट छः। तो इसकी वैल्यू हम लिख लेते हैं T naught minus T A upon T I minus T A. तो देखो यहाँ पर लिख लेते हैं from Heisler chart T naught minus T A upon T I minus T A equal to zero point six. और टी नोट की वैल्यू हमें फाइंड करनी है सेंटर लाइन टेम्परेचर। तो टी नोट माइनस एनवायरनमेंट का टेम्परेचर कितना था मैं आपको दिखा देता हूँ क्वेश्चन में। यहाँ पर देखिए एनवायरनमेंट का टेम्परेचर कितना है फिफ्टी डिग्री सेल्सियस और टी आई इनिशियल टेम्परेचर कितना है फोर फोर्टी। तो यहाँ पर रखेंगे fifty upon four forty minus fifty और ये जीरो पॉइंट छः और इसे सोल्व करेंगे तो यहाँ से टी नोट की वैल्यू आएगी टू एटी फोर डिग्री सेल्सियस। तो ये क्या है सेंटर लाइन टेम्परेचर। मैं आपको समझाने के लिए एक और दिखा देता हूँ, क्योंकि जो मैंने अभी आपको चार्ट दिखाया था वो क्लियर नहीं था। मैं आपको एक और चार्ट दिखाता हूँ जो काफ़ी साफ़ है। आप लोग इस वाले चार्ट में देखिए, ये फोरियर नंबर है और ये यहाँ पर इस तरह से जो लाइन है ये क्या है वन अपॉन Biot number. तो जो हमारे पास Biot number था वो कितना था सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स, इसका मतलब सिक्स, और जो हमारे पास फोरियर नंबर था वो कितना था थ्री पॉइंट फोर। तो थ्री पॉइंट फोर हम इस तरह से चलेंगे ऊपर की तरफ और ये जो हमारे पास है सिक्स, इस तरह से हम इधर की ओर चलेंगे। तो देखो यहाँ पर जो ये वैल्यू है, ये जो लाइन है वो आपस में एक, एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा पास पास हैं। तो इस तरह से ये यहाँ पर अलग इसको जूम करके दिया गया है। तो ज़रा इसमें देखिए तीन और चार के बीच में तीन पॉइंट चार यहाँ तीन पॉइंट चार हमें यहाँ पर मिलेगा। और जो छः है, छः वाली लाइन कौन सी है, ये वाली छः वाली लाइन ये है, सात वाली लाइन ये वाली है। तो छः वाली लाइन पर इधर की तरफ चलिए और तीन पॉइंट चार यानी ये वाली लाइन, तो ये दोनों लाइन आपस में यहाँ पर कट करती हैं। तो यहाँ पर इससे फिर इधर की तरफ चलिए तो जो हमें ये वैल्यू मिलती है T naught minus T A upon T I minus T A, इसकी वैल्यू कितनी मिलती है जीरो पॉइंट सिक्स, इन दोनों के बीच में ही आएगा। चलिए इसका सेकंड वाला पार्ट सोल्व कर लेते हैं, जिसमें हमें फिफ्टीन एम एम की डिस्टेंस पर टेम्परेचर फाइंड करना था। हमें एक्स की वैल्यू गिवन है फिफ्टीन एम एम। ठीक है, मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ फिर से। जैसे कि यहाँ पर हमें, यहाँ पर देखिए 15 mm की डिस्टेंस पर सेंटर लाइन से टेम्परेचर फाइंड करना है। तो देखो मैं आपको यहाँ पर डायग्राम बना करके दिखाता हूँ। जैसे ये क्या है, सेंटर लाइन, और मान लो ये वाली डिस्टेंस कितनी है, 15 mm, और ये क्या है, एल। तो हमारे पास एक्स अपॉन एल की वैल्यू कितनी मिलेगी, ये कितना है 15, और एल, एल की वैल्यू हमारे पास कितनी है 30, ये टोटल कितना है 60, तो एल की वैल्यू कितनी है 30, तो 30 हम यहाँ पर रख लेते हैं, ये भी एम एम में है और 30 भी एम एम में है, तो ये कितना मिलेगा हमें 0.5। तो यहाँ से एक्स अपॉन एल की वैल्यू कितनी मिलती है 0.5। तो देखो इस बार जो हम heisler chart यूज करेंगे उसमें हम एक्स अपॉन एल देखेंगे। तो जो छोटा वाला heisler chart है उसका हम यूज करेंगे। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये स्फीयर के लिए है, ये सिलेंडर के लिए है, और इससे ऊपर वाला किसके लिए है, प्लेट के लिए है। यहाँ पर देखिए Heisler position correction factor chart for temperature history in a plate. तो ये वाला चार्ट किसके लिए यूज़ किया जाएगा, सेंटर के अलावा कहीं भी टेम्परेचर फाइंड करने के लिए। तो इसमें जो एक्स एक्सिस पर है वो क्या है, वन अपॉन Biot number. तो वन अपॉन Biot number की वैल्यू हमारे पास कितनी थी, 6.06। और ये वाली जो लाइन है ये किसकी है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाली लाइन है एक्स अपॉन एल की। तो एक्स अपॉन एल का मान हमारे पास कितना मिला था, 0.5। तो इन दोनों की वैल्यू को लेकर के हम इसकी वैल्यू निकालेंगे T minus T A upon T naught minus T A. तो देखो एक्स अपॉन एल की वैल्यू कितनी है, 0.5। तो ये देखो ये वाली जो लाइन है ये किसके लिए है, 0.2 के लिए है। ये वाली लाइन 0.4, ये वाली लाइन 0.6 और ये वाली लाइन 0.8। तो 0.5 कहाँ मिलेगा, 0.4 और 0.6 इन दोनों के बीच में। तो मान लेते हैं कि इसकी लाइन 0.5 की कहाँ पर होगी, कुछ इस तरह से होगी, ठीक है ना। और उसके बाद वन अपॉन Biot number देखिए कितना है, 6.06 यानी 6। मान लो ये वाली लाइन कौन सी है, 6 की है, ये 7 की रहेगी, ये वाली, ये 8 की, ये वाली 9 की और ये वाली 10 की है। तो ये वाली लाइन किसके लिए है, 6 के लिए है। तो ज़रा इसमें ऊपर की तरफ चलो, तो इस तरह से चलते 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 हम यहाँ पर आए और ये 0.5 वाली जो लाइन है वो इस तरह से इनके मिडल में आएगी और ये दोनों कहाँ इंटरसेक्ट करेंगे, यहाँ पर, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर। तो आप देख लो कि ये वाली ये कहाँ पर वाई एक्सिस को इंटरसेक्ट करते हैं, लगभग यहाँ पर। तो ये क्या है, 0.9 और 1 के बीच में। तो ये वाला जो पॉइंट है ये क्या रहेगा, 0.95। तो ये 0.95 से ज़्यादा है, तो हम इसकी वैल्यू मान लेते हैं 0.97 अप्रोक्सीमेटली इतना ही मिलेगा। तो ये जो है इसकी वैल्यू हमें कितनी मिली, 0.97। तो चलिए इसकी वैल्यू हम क्वेश्चन में रख लेते हैं। और ये जो टी है यही क्या है, टेम्परेचर है 15 mm की डिस्टेंस पर सेंटर लाइन से। तो चलिए इसकी वैल्यू लिख लेते हैं 0.97।
तो यहाँ पर लिख लेते हैं कि T minus T A upon T naught minus T A equal to zero point nine seven. तो चलिए इसमें वैल्यू पुट करते हैं। टी ए कितना है हमारे पास? फिफ्टी और टी नोट यानी सेंटर लाइन टेम्परेचर। तो सेंटर लाइन टेम्परेचर हमने फाइंड किया था पहले ही टू एटी फोर और ये ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन। तो इसे सोल्व करेंगे तो यहाँ से टेम्परेचर की वैल्यू आएगी two seventy six point nine eight degree Celsius. तो देखो यहाँ पर टेम्परेचर कितना आया है टू सेवेंटी सिक्स और यहाँ पर सेंटर लाइन पर टेम्परेचर कितना था two eighty four, two eighty four. तो सेंटर लाइन पर टेम्परेचर अधिक है इस वाले पॉइंट से। तो यदि आप इस लेक्चर की pdf डाउनलोड करना चाहते हो तो आप pdf डाउनलोड कर सकते हो। इसकी pdf आपको telegram group पर मिलेगी। Telegram group का नाम है Cool Techniques, ठीक है। आप Telegram group ज्वाइन कर लेना। Telegram group का नाम है Cool Techniques. और जो दूसरी वाली pdf है जो मैंने आपको दिखाई थी दूसरी वाली pdf, उसमें ये जो इमेज है वो काफ़ी साफ़ है, ठीक है। तो ये वाली pdf भी आपको Telegram channel पर ही मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही।